अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हसमुद्दीन आलम है, मैं सऊदी जद्दा से बोल रहा हूँ। मेरा सवाल यह है कि मेरी माँ ने हमसे दो लाख रुपया मांगा, आगे एक भाई को देना है, और बोली मेरी माँ कि मैं ज़मीन बेचकर आपका पैसा वापस दे दूँगा। तो मेरी माँ ने ज़मीन भी बेच दी और मेरा पैसा भी नहीं दे रही है। मेरा पैसा लेकर मेरे भाई साहब को दे दिया है। मेरा पैसा भी ले लिया और मेरा ज़मीन भी जो हिस्सा था वो बेचकर नहीं दे रही पैसा। तो मैं क्या करूँ? माँ के साथ बर्त, अच्छा बर्ताव रखूँ या कि उसको उसी तरह छोड़ दूँ, खर्चा मत दूँ या बातचीत ना करूँ? बड़ा मेहरबानी इसके बारे में बताइए। ओके, जज़ाकल्लाह।
ये हमारे एक भाई हैं जो सवाल ये कर रहे हैं कि इन्होंने अपनी वालदा के कहने पर दो लाख रुपया दे दिया और असल में वो ज़रूरत वालदा को नहीं थी बल्कि वालदा अपने दूसरे बेटे को देना चाहती थी। तो इनसे, ये भी उनके बेटे थे, तो इनसे दो लाख मांग के उसको दे दिया और इस वादे पर तलब किया था पैसा कि बाद में ये पैसा आपको ज़मीन की शक्ल में या किसी शक्ल में वापस कर देंगे। तो भाई साहब का पूछना ये है कि हमने दो लाख दे दिया और हमारी वालदा साहब ने हमारे दूसरे भाई को वो दे दिया पैसा और जो ज़मीन देने की बात हुई थी वो भी नहीं दी गई, पैसा भी नहीं दिया गया। तो अब वालदा साहबा के इस अमल के बाद मैं क्या करूं? क्या इसकी वजह से मैं उनसे क़त ताल्लुक़ कर लूँ, उनको ख़र्चा ना दूँ, उनसे बात ना करूँ, क्या ये सही होगा? तो देखिए, सबसे पहली बात मैं आपके सामने वज़ह करना चाहता हूँ कि वालिद हों या वालदा हों, उन पर ख़र्च करना वाजिब है, फ़र्ज़ है। लेकिन उसका मतलब ये है कि वालदा के ज़िंदा रहने के लिए जो खाने की ज़रूरत है, जो पहनने की ज़रूरत है और जो रहने की ज़रूरत है, ये सारा इंतज़ाम करना बच्चों पर फ़र्ज़ है, ज़रूरी है। ये वाजिबी ख़र्चा है जो आपको वालिदैन को देना है। इसके अलावा अगर वालिदैन आपसे तलब करते हैं, इसके अलावा यानी जो उनकी ज़रूरत नहीं है किसी और को देने के लिए आपसे तलब करते हैं, तो याद रखें ये तरीका आपके वालिदैन का, किसी के भी वालिदैन का सही नहीं है कि वो अपनी ज़रूरत के बजाय किसी और को देने के लिए आपसे पैसा तलब करें। ये आप पर वाजिब नहीं होगा इस केस में कि आप वालिदैन को दें, इल्ला एक ही कि चलो कोई मुस्तहिक है, गरीब है और आपके वालिदैन सिफारिश कर रहे हैं कि बेटा उसकी भी थोड़ी सी मदद कर दो, ये अलग चीज़ है। लेकिन ऐसे ही किसी को नवाजने के लिए, किसी को देने के लिए वालिदैन आपसे मांगे कि आप पैसा दो हम किसी और को देंगे, तो ये ये पैसा उनको देना ज़रूरी नहीं है। तो बहरहाल आपने जो दो लाख रुपया दिया है अपनी वालदा को, समझ में बात ये आती है कि उनकी ज़रूरत के लिए नहीं दिया था, किसी और के लिए दिया था और वादा ये हुआ था कि आपको वापस किया जाएगा। लेकिन बहरहाल ये सब कुछ नहीं हुआ और ये गलत हुआ, जो भी हुआ गलत हुआ। जिस वादे के तहत आपसे पैसा मांगा गया था उस वादे को पूरा करते हुए पैसा आपको वापस करना चाहिए था। लेकिन चलो ठीक है, जो भी हुआ गलत हुआ, इसको हम सही नहीं कहते, लेकिन इसके बावजूद भी आपको ये मशवरा नहीं दिया जा सकता है या आपके लिए ये जवाज़ की बात नहीं कही जा सकती है कि ये सब होने के बाद आप अपने वालिदैन से क़त ताल्लुक़ कर लें, उनसे बातचीत बंद कर लें या उनको ख़र्चा देना बंद कर दें, बिल्कुल नहीं। बल्कि वो आपके वालिदैन हैं, अगर उन्होंने कुछ गलती भी किया है तो वो गलती भी शायद उन्होंने अपनी ज़ात के लिए नहीं किया है, किसी आपके दूसरे भाई या उनको कुछ आराम देने के लिए ऐसा किया उन्होंने। बहरहाल जो भी है गलत है, अगर आपका बयान सही है तो, वरना आपके बयान में कितनी सदाकत है ये तो तब समझ में आएगा जब दूसरे तरफ की बात भी हम सुनेंगे तो। और ये चीज़ मैं वाज़ेह कर दूं कि इस तरह के मामलात में एक तरफ़ा बात सुन के कोई बहुत ज़्यादा मसला वाज़ेह नहीं होता। लेकिन बहरहाल अगर फ़र्ज़ कर लें कि आपका बयान सही है, आपके वालिदैन ने ऐसा किया, तो ये सब कुछ करने के बावजूद भी आपके लिए ये जवाज़ पैदा नहीं हो सकता कि आप उनसे क़तई ताल्लुक़ कर लें, उनको ख़र्चा पानी देना बंद कर दें, बल्कि आप पर लाजिम है उनकी जो ज़रूरत है ख़र्चा पानी वालिदैन की वो देना आप पर लाजिम है और आप उनसे क़तई ताल्लुक़ नहीं कर सकते। वो आपकी वालदा हैं और वालिद वालिदा का मकाम बहुत बड़ा होता है। अल्लाह तबारक तआला ने बतौर ख़ास ये हुक्म दिया है अपनी इबादत के बाद कि वबिल वालिदैन एहसाना, कि वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। तो ये दो लाख रुपया आपने अपनी वालदा को दिया था। दो लाख की क्या हैसियत है? कोई हैसियत नहीं है। एक वालदा के सामने, एक माँ के सामने, जिसके बारे में हदीसों में आता है उसके कदमों के नीचे जन्नत है, उसके सामने दो लाख की कोई हैसियत नहीं है, दो लाख की कोई औकात नहीं है। इसलिए दो लाख अगर इधर उधर कर भी दिया तो ये इतनी बड़ी बात नहीं है कि आप उनसे क़तई ताल्लुक़ कर लें। तो आप उनसे ताल्लुक़ बनाए रखें, उनके साथ अच्छा सलूक करें और अगर उनको खर्चे पानी की ज़रूरत है तो आप देते रहें, इंशाअल्लाह आपको इसका अज्र मिलेगा। और इंतकाम लेने के लिए पूरी दुनिया पड़ी है, वालिदैन से इंतकाम नहीं लेना चाहिए, उनसे बदला नहीं लेना चाहिए। सोचना चाहिए कि आप छोटे थे, बच्चे थे, तो जितना उन्होंने आपके साथ किया है और जितनी देखभाल आपकी की है वो कर्ज़ आप कभी नहीं उतार सकते। दो लाख क्या आप बीस लाख भी दे दें तो वो चीज़ आप नहीं लौटा सकते। आपके बचपन में जिस तरह से आपकी देखभाल आपकी वालदा ने किया है उसकी जो कीमत है वो आप पैसों में नहीं तोल सकते, आप उसे वापस नहीं लौटा सकते। एक छोटी सी मिसाल भी देके मैं बात ख़त्म करूँगा कि देखिए, एक बच्चा छोटा होता है, वो पेशाब पैखाना करता है तो माँ उसका पेशाब पैखाना भी साफ़ करती है, लेकिन माँ जिस मोहब्बत से उसका पेशाब पैखाना साफ़ करती है उसको अल्फाज में बयान नहीं किया सकता। एक छोटा बच्चा अगर वो दो दिन पेशाब ना करे या पैखाना ना करे तो उसकी माँ को तकलीफ़ हो जाती है कि वो डॉक्टर के पास ले जाने को सोचती है कि क्या हुआ, बच्चा पेशाब नहीं कर रहा, बच्चा पैखाना नहीं कर रहा उसको। हालांकि अगर वो पैखाना करेगा उसको साफ़ करना पड़ेगा, लेकिन इसके बावजूद भी वो बेचैन हो जाती है कि बच्चे को तकलीफ़ तो नहीं हुई। अब आप सोचिए कि ये आपकी वालदा अगर किसी की भी वालदा बूढ़ी हो जाए, ज़ईफ़ हो जाए और बेड पर।
लेटी रहें, उठ ना पाएँ और उसी पर पेशाब पैखाना उनका हो और बच्चे को साफ़ करना पड़े, यानी अपने माँ की गंदगी बच्चे को, बेटे को साफ़ करना पड़े, तो बेटा साफ़ कर सकता है। बहुत सारे बेटे साफ़ करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। बहुत सारे ऐसी औलाद है जो अपने माँ बाप की खिदमत करते हैं, उनकी गंदगी साफ़ करते हैं। लेकिन एक पल के लिए आप सोचिए कि जिस मोहब्बत से, जिस शफ़क़त से, जिस प्यार से ये माँ आपके बचपने में आपकी गंदगी को साफ़ करती थी, आज अगर इस माँ पर यह वक्त आ गया है तो क्या उस मोहब्बत से, उस प्यार से आप उसकी गंदगी साफ़ कर सकते हैं? हर नहीं। बल्कि दो दिन अगर माँ को पैखाना ना आए, गंदगी ना करे, तो आदमी को टेंशन नहीं होगा कि क्या बात हो, दो दिन से अम्मा ने पैखाना नहीं किया, नहीं, बल्कि वो तो सोचेगा अच्छा अभी जो है कोई मुसीबत नहीं है। तो हकीकत यह है कि माँ की जो कुर्बानियाँ हैं बच्चे के साथ, उसकी कोई कीमत नहीं हो सकती। दो लाख ये सब की कोई हैसियत नहीं है। इसलिए अगर माँ ने कुछ कर दिया है तो इसका यह मतलब नहीं कि आप उनसे बातचीत बंद कर लें, ताल्लुक़ बंद कर लें, खर्चा देना बंद कर लें, तो ये चीज़ मुनासिब नहीं। खुलासा कलाम ये कि आप अपनी माँ की इस भूल को माफ़ कीजिए और उनके साथ अच्छा सलूक कीजिए और खर्चे पाने की जो भी ज़रूरत है उनको दीजिए। इंशाअल्लाह आखिरत में आपको इसका बहुत अच्छा सिला मिलेगा। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।